हे गाईज वेलकम बैक टो माई योटूब चैनल कैसे हो आप सभी आज जो है मैं आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आई हूँ जो कि सिल्क थ्रेड हैंडमेड जोल्री है और ये सारी जोल्री जो हैंडमेड है और सिल्क थ्रेड है जो कि मैंने खुद घर पे डिजाइन किया है और अब तक ये सारी डिजाइन मैंने सेल कर चुकी हूँ मैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अब तक मैंने अनलिमिटेड डिजाइन जो है सेल किये हुए हैं सिल्क थ्रेड के तो चलिए आज मैं आप सभी के लिए ये जोलरी डिजाइन जो है शेर कर रही हूँ मैं और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस एक लाइक जरूर दे दीजेगा और आगे भी आपको ऐसे ही अच्छे जोलरी देखने को मिलेंगे ये सारे मेरे सिल्क त्रेट जोलरी है ये गले का सैट है जो कि पूरा प्रपर नहीं दिख रहा है तो तो आज से आप मैं ऑन-लाइन बिजनस दुबारा स्टार्ट कर रही हूँ जो कि सिल्क त्रेट जोलरी है ये एक मैंने टी-शेर्ट पे डिजाइन किया था जो कि मुझे order में मिला था निशीता नाम लिखने के लिए तो मैंने design किया था आप सभी को पता है मैं t-shirt वगरा design करती हूँ, jewelry बनाती हूँ, DIY करती हूँ, painting करती हूँ और कड़ाई वगरा करती हूँ, साड़ी वगरा बनाती हूँ खुद घर पे तो यह देख सकते हैं, करवा चोथ पे मैंने design किया था customer के demand पे, bridal design बनाया था और आपने सबसे पहला जो photo देखी थी, वो चूड़ा set था जो कि silk ठेट चूड़ा set था, तो देख सकते हैं, यह सारी unlimited design जो है आप तक मैंने बनाई है, और sell किया हुआ है, तो अगर आपको इन में से कोई भी design अच्छा लगता है, तो आप मुझे comment section में comments करके order दे सकते हैं, मैं आपके demand पे भी jewelry design कर सकती हूँ, अगर आप अपने हिसाब से मुझे कोई jewelry design करने के लिए देते हैं, या design बनवाना चाहते हैं, तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं, हल्दी की रसम के लिए और महंदी की रसम के लिए भी jewelry order पे बनाती हूँ, और मैं बच्चों के school के graph वगरा भी बनाती हूँ, school से भी मैं बच्चों के school वगरा से भी जो है मैंने काफी सारी चीजों का course किया है, बहुत अलग-अलग अलग city जाके, मैंने course किया हुआ है ये मेरा कोईज प्रोफेशनल काम नहीं है ये मेरा professional काम है, जो की मैंने proper इनका course किया हुआ है मैंने fashion, designing वगएरा हर चीज का course किया हुआ है, काफी पैसा invest भी किया है मैं कलकता लखनो और काफी सीटी में जाके इन सारी चीजों का कोर्स किया हुआ है और मैंने जोल्री ये देख सकते हैं ये राजस्थानी बांगडी जिसको बोलते है वो मैंने बुकरंग के उपर बनाया हुआ है जो कि मैंने कौपी करी है बांगडी की और बहुत डिफिकल्ड था लेकिन फिर भी मैंने उसे कौपी करके बनाया है और से सेल किया है और मेरा एजुवेशन वगरा भी लगता रहता है मैं स्टॉल वगरा भी लगाती रहती हूँ इन सारी चीजों का और मुझे काफी सीटी से ओफर भी आते रहते हैं स्टॉल वगरा लगाने के लिए अब सबको पता है अब सबने देखा है मुझे दिवाली पे भी स्टॉल लगाने के लिए ओफर आया था जो कि मैंने स्टॉल लगाया था और वो वेस्ट चीजों मेटेरियल के उपर मैंने लगाया हुआ था तो यह देख सकते हैं इस तरीकी की यहरिंग वगरा है मैं जितने भी वेस्ट मेटेरियर होते हैं उनको यूज करती हूं और रिसाइकल भी करती हूं चीजों को चीजे बनाती भी रहती हूं ऐसा नहीं है कि मैं किसी ओनलाइन देख के सब चीजे करती हूं बट मेरे को इस जीजों का एक्सपरियेंस बहुट बहुत टाइम पहले से क्चे हूं हो तो आए क्शन क के इसन डिसंबर का स्टॉल जो मैंने है पिछले डिसंबर में दिल्ली हैं अर्व6 और बहुत अछ आ liberatebei तो इस वीडियो में जो आपने आवाज सुनी है ये मेरी एक फ्रेंड है जो की बहुत बड़ी संस्ता में काम करती है और ये मतुरा में रहती है ये कुकिंग वगएरा करती कुकिंग वगएरा का स्टॉल लगाती है जितने भी सिटी में स्टॉल वगएरा लगते हैं ये वहाँ पे स्टॉल लगाती है और ये वोमेन पावर के बारे में बात कर रही ह वो काम कर सकती है घर का काम कर सकती है अपना बच्चा समाल सकती है और इस साथ के साथ बिजनस भी समाल सकती है तो वोमेन पावर बहुत बढ़ी चीज होती है और जो होती है बहुत हिमती होती है आदमी के मताविक जो है और तो के अंदर बहुत जादा सहन सीलता होती है तो देख सकते हैं वन मिनट तो आप सभी देख सकते हैं यह मेरे सारे लेटेस डिजाइन जो कि बहुत खुबसूरत कलर वाइस डिजाइन वाइस आपको इतने ब्यूटिफूल मिलेंगे सिंपल भी होंगे तो भी आपको इतने खुबसूरत मिलेंगे एक यह मैंने स्टॉल लगाया था पिछले विंटर पे स्टॉल लगाया था जो कि सी फोरी में है सनी मार्केट जिसको बोलते हैं वहाँ पे मैंने स्टॉल लगाया था तो मैंने आपको जैसा बताया मेरा स्टॉल वगरा लगता रहता है यह आप देख सकते हैं कि कितना beautiful yellow and green का combination है जो कि हलदी रसम के लिए मुझे order में आया था और ये सारे order मुझे जो है किनारी बजार यानि की चादनी चौक से आया हुआ था वहाँ पे 3-400 पैसे हैं जो कि मुझे handmade product लेते हैं और order देती रहते हैं बनवाते रहते हैं और ये जो है घुंगरू जो हल्दी रसम के लिए चला था या फिर मेंदी बगरा के लिए एक टाइम गोटा बटी और जोल्टी का बहुत जादा था देख सकते हैं कितना खुबसूरत खुबसूरत जो है यह रिंग्स मैंने डिजाइंग किया हुआ है और यह मैं आपको दिखा रही हूँ वन मिनट किनारी बजार ठैंक यू प्राजी आपको सदर बजार से ओर देने के लिए यह अपके लेटेस्ट डिजाइन तेयार है तो यहाँ पर मैं कॉल पर उनको बता रही थी यहाँ मैं उनको थैंक बोल रही थी ओर देने के लिए जो कि मुझे सदर बजार और किनारी बजार से डबल ओर आए थे तो यह अभी का वीडियो नहीं है यह पिछले साल का वीडियो है जो मैं अपने पुराने घर में थी रेंट पे यह मेरा फर्स्ट रेंट मकान है जहां पे मैंने फर्स्ट रेंट पे मकान लिया था तो यह वहां का वीडियो है और यह सारे डिजाइन जो है ओर्डर में आये थे सादियों का सीजन स्टार्ट था और मुझे बहुत जादा ओर्डर आये थे मेरे पास चार से पांच वरकर भी थे जो कि जने मैं धागे लपेटने का काम देती थी तो यह सारे है आप देख सकते हैं हल्दी रश्म के लिए इस तरीके से मैं पैक कर के जो कि भेज़ती थी बहुत अच्छा बिजनस है इस तरीकी का बिजनस आप भी घर पे कर सकते हैं और अच्छा खासा इंकम घर से कमा सकते हैं और मैं पेंटिंग वगरा से भी काफी अच्छी खासी इंकम कर लेती हों और अपना खुद का खर्च निकाल लेती हों इतना है कि मैं घर बैठे अपना काफी सारी चीजों को कर लेती हों पेंटिंग वगरा कभी और होम के लिए भी मैं काफी साथी चीजों का ओडर लेती रहती हूं मैंने एक पेंटिंग और दो तीन चीज़ों का और लिया था जो कि मैंने बना के दे भी दिया है और आज एक पेंटिंग जो है मुझे डिलेवर करनी है बना के देनी है तो उसके एक पेंटिंग के मैंने 300 उपीस लिये हैं जो कि कुछ नहीं किया है मैंने उस पेंटिंग को सि खराबी नहीं मिलेगी आसा नहीं कि जल्दी खराब हो जाएंगे जब तक में इन्हें पानी में डालोगी जल्दी खराब नहीं हो सकते हैं अगर आप इन्हें सेक्योर करके रखते हो तो यह काफी लॉंग टाइम चलने वाले हैं और मैं इनकी जो बहुत अच्छे मजबूती से बनाती हूँ ऐसा नहीं कि धागे वगरा कहीं से खुल जाएंगे कुछ नहीं आप एक्तम नीड एंड क्लीन मिलेगा आपको डिजाइन बहुत ज्यादा फ्रेश मिलेगा आपको इस तरीके का तो गाइज अगर आप सब भी कोई इन में से कोई भी डिजाइन पसंद आ रहा है तो मुझे स्क्रीन सोट लेके भेज सकते हैं और मुझे ऑडर दे सकते हैं या फिर आप मेरे साथ बिजनस कर सकते हैं यह भी मैं ओफर दे रही हूं आपको अगर आप ऑडर लेते हैं किसी से अगर आपको नहीं बनाना है आपके पास टाइम नहीं है तो आप मुझे ओडर दे के अच्छा खासा सेल कर सकते हैं इन सब चीजों का आप मुझे होल सेल में ओडर दे सकते हैं तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीस एक लाइक जरूर कर देना एक शेयर कर देना औ आगे आप देखते जाएए मेरे सिल्क ट्रेट बेंगर्स के डिजाइन और कमेंट्स में जरूर करना फ्रेंड्स बाइबाए कुद देखते बेंगर्स के अखशव के हाइब जरूरीन औरीन में जरूर क प्रेंगर्स क क में एान्यो дав करना इखते मीड़र्स की छोट्चिन खेखते हैं। इालने जरूर सिल्क टी दोल्स sounds । झाल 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 झाल